Hello everyone, welcome. Now we will study the subject Basic Principles of Radiotherapy of DRT part second. जैसा कि आपको पता है बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ रेडियोथेरेपी के अंदर अपना टॉपिक चल रहा था रेडिएशन डिटेक्शन एंड मेजरमेंट। आज अपना रेडिएशन डिटेक्शन एंड मेजरमेंट का यह है थर्ड लेक्चर है। दो लेक्चर हम इसके डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने इसके कुछ टॉपिक्स के बारे में डिस्कस किया था। फर्स्ट ऑफ ऑल अपन बात करते हैं कि रेडिएशन डिटेक्शन एंड मेजरमेंट है क्या। इसमें अपन दैट मीन्स इस टॉपिक के अंदर अपन रेडिएशन को डिटेक्ट कैसे करते हैं ये चीज़ें पढ़ते हैं, और उनको डिटेक्ट करने के लिए कौन-कौन से प्रिंसिपल काम में ले लिए जाते हैं, साथ ही साथ उन प्रिंसिपल पे बेसिस कौन-कौन से डिवाइसेस हम काम में लेते हैं, उन डिवाइसेस के बारे में भी डिटेल के अंदर अपन यहाँ पे पढ़ते हैं। मेनली यहाँ पे छः प्रकार के प्रिंसिपल्स आते हैं, जिसमें से जो फर्स्ट प्रिंसिपल था आपका आयोनाइजेशन, वो हमने फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। सेकंड प्रिंसिपल था आपका लुमिनेसेंस, जो हमने सेकंड लेक्चर में डिस्कस किया था। और आज हम थर्ड लेक्चर के अंदर अपना जो थर्ड प्रिंसिपल है थर्मोलुमिनेसेंस, उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक बार लुमिनेसेंस के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। लुमिनेसेंस का मतलब क्या होता है, सबसे पहले यह है समझो, कोई भी आपका मटेरियल जब उसको एनर्जी मिलती है, एनर्जी मिलने के बाद में जब वो लाइट एमिट करता है तो वो जो प्रोसेस होती है, वो घटनाक्रम होता है, वो फिनोमिना होता है, वो क्या कहलाता है आपका लुमिनेसेंस कहलाता है। यहाँ पे लुमिनेसेंस, यहाँ पे एनर्जी का मतलब है रेडिएशन से। जैसे ही उस मटेरियल को रेडिएशन मिलती है उसमें से लाइट एमिट होती है, तो दैट मीन्स इस प्रिंसिपल के बेस पे हम रेडिएशन को डिटेक्ट कर सकते हैं। दैट मीन्स कि रेडिएशन के एरिया में जब हम उस डिवाइस को या फिर उस मटेरियल को लेके जाएंगे तो क्या होगा, लुमिनेसेंस के इफेक्ट के बेस पे उसमें से विजिबल लाइट निकलेगी। ये तो बात हुई आपके डिटेक्शन की, और उसके बाद में अपन बात करते हैं मेजरमेंट की। तो उसके लिए आपके पास डिवाइसेस काम में ली जाती है सिंटिलेशन डिटेक्टर, ठीक है। अब इसके कई कंपोनेंट्स थे, कई पार्ट थे जिनके बारे में हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, पीएमटी वगैरह, आपके सोडियम आयोडाइड के क्रिस्टल्स, कपलिंग डिवाइसेस, इन सब की सहायता से हम क्या करते हैं कि जो विजिबल लाइट एमिट हो रही है उनको हम डिटेक्ट करते हैं, उसको मेज़र करते हैं। मेज़र करने के बाद में उनके इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को डिजिटल सिग्नल्स में कन्वर्ट किया जाता है। देन हमें पता चलता है कि यहाँ पे रेडिएशन कितनी है। तो ये सारी चीज़ें थी आपके लुमिनेसेंस की, और इसके बेस पे जो डिवाइस थी वो थे आपके सिंटिलेशन डिटेक्टर, जिसमें पीएमटी फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब भी काम में ली जाती है, जो सिग्नल्स को एम्पलीफाई करने में काम आती है।
आज हम बात करेंगे अपने थर्ड प्रिंसिपल की, थर्मोलुमिनेसेंस। जैसा कि आप यहाँ पे नाम सुन रहे हो, आपको पता चल रहा है कि यहाँ पे लुमिनेसेंस वर्ड आ रहा है। That means कि आपने जो सेकंड प्रिंसिपल पढ़ा था लुमिनेसेंस, that means ये उससे रिलेट करता है थोड़ा थोड़ा। बट यहाँ पे एक और वर्ड ऐड हो जाता है जिसका नाम है थर्मो। थर्मो वर्ड आपका हीट के लिए यूज़ में किया जाता है। That means यहाँ पे क्या होगा, हम इफेक्ट तो यूज़ करेंगे लुमिनेसेंस ही, बट यहाँ पे आप जो एनर्जी प्रोवाइड कराओगे वो नॉर्मल रेडिएशन नहीं दे सकते उसको। That means जब आप उसको हीट दोगे कोई भी मटेरियल, ऐसी यहाँ पे आपका जो प्रिंसिपल है वो ये बताता है कि जब आप किसी भी मटेरियल्स को हीट देते हो तो हीट देने में से क्या होता है कि उसमें से विजिबल लाइट एमिट होती है। That means ये जो इफेक्ट होता है ये क्या कहलाता है, आपका थर्मोलुमिनेसेंस कहलाता है। ठीक है, एक बार दोबारा से समझ लो, थर्मोलुमिनेसेंस होता है क्या। थर्मो का मतलब होता है हीट और लुमिनेसेंस का मतलब विजिबल लाइट को एमिट करना। That means कोई भी ऐसा मटेरियल जब आप उसको हीट प्रोवाइड कराते हो तो हीट प्रोवाइड कराने के बाद जब वो मटेरियल विजिबल लाइट को एमिट करे तो वो प्रोसेस कौन सी प्रोसेस कहलाती है, थर्मोलुमिनेसेंस कहलाती है। अब यहाँ पे हम थर्मोलुमिनेसेंस के बेस पे एक डिवाइस काम में लेते हैं जिसका नाम है T L D, thermoluminescence dosimeter. तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो रेडिएशन डिटेक्ट करना, रेडिएशन को मेज़र करना, ये सारा काम या फिर ये जो प्रिंसिपल है आपका थर्मोलुमिनेसेंस प्रिंसिपल, ये आपका जब आप इस रीडर को या फिर इस डिवाइस को जब रीड करते हो उस वक्त काम में आता है। ठीक है, पहले इसका कोई काम नहीं है। अब अपन बात करते हैं थर्मोलुमिनेसेंस की। The emission light और luminescence by heating is called thermoluminescence. That means light का एमिट करना किससे, हीटिंग से, वो क्या कहलाता है, थर्मोलुमिनेसेंस कहलाता है। In this process radiation gives its energy to certain crystalline material which can store these energies for a long time. अब रियली में यहाँ पे इस प्रोसेस या फिर इस प्रिंसिपल में होता क्या है कि आप किसी भी मटेरियल को रेडिएशन देते हो तो वो क्या करती है कि वो मटेरियल क्या करता है, उन रेडिएशन की एनर्जीज को स्टोर कर लेता है। ठीक है, फिर जैसे थोड़े समय बाद जब आप उसको हीट प्रोवाइड कराते हो तो वो क्या करता है, जो एनर्जी उसने स्टोर की थी उसको वो विजिबल लाइट के अंदर एमिट करता है। और इसी प्रिंसिपल के बेस पे हम रेडिएशन को डिटेक्ट करते हैं। In this process radiation give its energy, radiation अपनी एनर्जी देती है सर्टेन क्रिस्टलाइन मटेरियल्स को, which can store these energy for a long time. और जो क्या कर सकते हैं, जो मटेरियल क्या कर सकते हैं कि उस एनर्जी को एक लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। Example lithium fluoride, calcium sulphate, ये मटेरियल्स हैं, ठीक है, जो कि रेडिएशन की एनर्जी को स्टोर कर सकते हैं एक लंबे समय तक। This energy that is stored is obtained in the form of light. अब जो एनर्जी स्टोर्ड हुई थी वो आपको जब आप चाहिए होगी उसको आप डिटेक्ट करोगे तो वो आपको लाइट के फॉर्म में मिलेगी, ठीक है।
Quantity of light is directly proportional to the intensity of the radiation. That means जितनी आपको वहाँ से लाइट मिलेगी, उसकी अमाउंट मिलेगी, क्वांटिटी मिलेगी, उतना ही उस मटेरियल को क्या लगी है, radiation लगी है। That means quantity of light is directly proportional to the intensity of radiation. That means जब अपन वहाँ से जो आपको लाइट मिलेगी उसके बेस पे आप पता कर सकते हो कि कितनी radiation यहाँ पे इस मटेरियल को लगी थी, ठीक है। तो इस प्रिंसिपल के बेस पे हम यहाँ पे काम में लेते हैं एक डिवाइस जिसका नाम है T L D, thermoluminescence dosimeter. Now we will discuss about the device. अब अपन डिवाइस के बारे में पढ़ेंगे, प्रिंसिपल के बारे में अपन ने डिस्कस कर लिया है कि थर्मोलुमिनेसेंस क्या होता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे T L D, thermoluminescence dosimeter, ठीक है, जो डिवाइस जिसकी हेल्प से हम radiation को डिटेक्ट करेंगे और मेजर करेंगे, ठीक है, और जो आपका प्रिंसिपल पे वर्क करता है थर्मोलुमिनेसेंस के। T L D is a personal monitoring devices. सबसे पहले मैंने आपको बता दिया था, जैसे जो आपका जीएम काउंटर था वहाँ पे मैंने बताया था कि एरिया मॉनिटरिंग डिवाइसेज क्या होती हैं और पर्सनल मॉनिटरिंग डिवाइसेज क्या होती है। That means जो आपका टीएलडी है वो पर्सनल मॉनिटरिंग डिवाइसेज है। That means कोई भी एक इंडिविजुअल पर्सन की वो डोज आपको मेजर करके देगा, वो एक एरिया की आपको डोज नहीं दे सकता, ठीक है। It is based on the principle of thermoluminescence. जैसे कि मैंने आपको बताया कि टीएलडी थर्मोलुमिनेसेंस के प्रिंसिपल पे बेस्ड है, ठीक है। The emission of light by certain material when they are heated after radiation exposure. इसमें होता क्या है कि जो आपके मटेरियल्स होते हैं, सर्टेन मटेरियल्स, क्रिस्टलाइन मटेरियल्स, जब आप उनको radiation से एक्सपोज करते हो तो उनमें क्या करते हैं, एनर्जी स्टोर कर लेते हैं वो कुछ समय के लिए। फिर जब radiation एक्सपोजर के बाद में आप उसको हीट प्रोवाइड कराते हो तो वो उस एनर्जी को रिलीज़ करते हैं, और किस फॉर्म में रिलीज़ करते हैं, लाइट के फॉर्म में रिलीज़ करते हैं। और जितनी लाइट वो रिलीज़ करेंगे उसके अकॉर्डिंग आप वहाँ से कोरस्पॉन्डिंग वैल्यूज़ निकाल पाओगे radiation की, ठीक है। It is used to measure individual dose from X, beta and gamma radiation, ठीक है। That means जी कि आपका जो टीएलडी जो होता है थर्मोलुमिनेसेंस डोजीमीटर, इसकी सहायता से आप एक्स रेज, बीटा रेज और आपकी जो गामा रेज है, इनकी आप अलग-अलग radiation, that means अलग-अलग radiation को, अलग-अलग इनकी डोज को आप मेज़र कर सकते हो। That means ये एक ऐसी डिवाइस है जिससे आप जहाँ पे अगर आपको radiation आपको एक ऐसा आप फॉर एग्जांपल अपन बात करते हैं कि आपको उस मीटर को या फिर उस डोजीमीटर को एक्स रेज भी लग गई, गामा रेज भी लग गई और बीटा रेज भी लग गई, तो ये तीनों के वैल्यू आपको अलग-अलग निकाल के देगा। मैं that means individual values आपको ये दे सकता है। ये इसका एक बहुत बड़ा एडवांटेज है, ठीक है। ये तो हुआ आपके थर्मोलुमिनेसेंस डोजीमीटर का नॉर्मल इंट्रोडक्शन। अब अपन बात करेंगे इसकी स्टार्टिंग में कंस्ट्रक्शन के कंपोनेंट्स की, ठीक है। इनमें कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, उन कंपोनेंट्स का क्या-क्या फंक्शन होता है, क्या-क्या वर्किंग होती है। Then हम बात करेंगे इस पूरी डिवाइस की वर्किंग की, then हम बात करेंगे यहाँ पे आगे इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज टाइप्स जो भी हैं, ठीक है।
The TLD badge consists of a plastic cassette in which a nickel coated aluminium card is placed. That means यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है कि TLD का जो बैच होता है इसको बैच बोलते हैं, थर्मोलुमिनेसेंस डोजीमीटर बैच, ठीक है। ये जो बैच होता है इसके अंदर आपकी दो डिवाइसेज है मेन, एक आपकी है प्लास्टिक की कैसेट और एक है आपका यहाँ पे कार्ड, ठीक है। Consist of a plastic cassette, that means इसमें एक कैसेट मिलती है, ठीक है, in which a nickel coated aluminium card is placed, जिसके अंदर एक एल्यूमिनियम का कार्ड होता है जिसको निकल से कोटेड किया जाता है, वो रखा हुआ था। That means दो कंपोनेंट हो गए आपके पास में, एक टीएलडी कार्ड हो गया और एक टीएलडी कैसेट हो गया। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे यहाँ पे टीएलडी कार्ड की। कौन से कार्ड की, जो अभी यहाँ पे लास्ट में लिखा है nickel coated aluminium card is placed, ठीक है। The TLD card consist of three C A S O four D Y Teflon disc of zero point eight M M thick and thirteen point two M M in diameter, each which are placed on three symmetrical circular holes. That means आपको यहाँ पे बताया जा रहा है कि टीएलडी कार्ड में क्या-क्या होता है। That means है, तो सबसे पहले अपन बात करते हैं कि TLD card consist of three, तीन इसमें क्या पाए जाते हैं, calcium sulphate doped with dysprosium, D Y dysprosium, C A calcium, S O four sulphate. ये एक मटेरियल है, ठीक है। Calcium sulphate doped with dysprosium, doped means इसके अंदर मिक्स किया जाता है डिस्प्रोसियम, ठीक है। टेफ्लॉन डिस्क, डिस्क पाई जाती है, ठीक है, ऑफ 0.8 एम एम थिक, इनकी मोटाई कितनी होती है, 0.8 एम एम एंड 13.2 एम एम इन डायमीटर, और इनका डायमीटर व्यास कितना होता है, 13.2 M M. Each which are placed on three symmetrical circular holes. That means कि टीएलडी कार्ड के अंदर तीन होल्स पाए जाते हैं, तीन होल्स के अंदर तीन डिस्क रखी हुई होती है। वो डिस्क बनी किसकी हुई होती है, calcium sulphate doped with dysprosium Teflon, ठीक है। इनकी मोटाई होती है 0.8 एम एम और इनका डायमीटर होता है 13.2 एम एम, ठीक है। Asymmetrical V cut is provided at one end of the card that ensures a fixed orientation of the card into the cassette. इसमें होता क्या है कि आप टीएलडी कार्ड को कैसेट में रखते हो, ये आपने ऊपर ही ऊपर लिखा है, that means कि कैसेट के अंदर कार्ड होता है, तो आपका जो कार्ड होता है उसमें एक वी कट बनाया जाता है। वी कट इसलिए बनाया जाता है ताकि जब आप कार्ड को कैसेट के अंदर प्लेस करो, कैसेट के अंदर रखो, तो अच्छे से उसका ओरिएंटेशन, that means उसको अच्छे से आप फिक्स कर सको, उसकी जो जगह है वहाँ पे उसको फिक्स कर सको। तो इसके लिए आपके टीएलडी कार्ड के अंदर एक वी कट बनाया जाता है, ठीक है। V cut is provided at one end, उसके एक किनारे पे वी कट होता है, that ensure, जो आपको इंश्योर करता है a fixed orientation to the card in the cassette, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे टीएलडी कार्ड का डायग्राम देख सकते हो, सबसे पहले आप देख सकते हो वी नोच टाइप कट, ऊपर आपको वी कट दिख रहा है। That means ये क्या होगा कि जो आपका टीएलडी की जो कैसेट होगी उसमें जाके फिक्स हो जाता है, इससे आपका जो ओरिएंटेशन है वो फिक्स हो जाता है। निकल कोटेड एल्यूमिनियम कार्ड है ये, ठीक है। इसमें तीन आपको डिस्क दिखाई दे रही हैं, ठीक है। Three C A S O four dot D Y Teflon disc, calcium sulphate doped with dysprosium Teflon की डिस्क होती है। इन डिस्क का जो डायमेंशन होता है वो होता है आपका zero point eight M M thick and thirteen point two M M diameter. Zero point आठ एम एम मोटी होती है ये और तेरह पॉइंट दो एम एम इनका डायामीटर होता है, व्यास होता है। और जो आपका ये पूरा जो टी एल डी कार्ड होता है इसका डायमेंशन भी आप यहाँ पे देख सकते हो वन एम एम, ठीक है। इसकी मोटाई कितनी होती है, वन एम एम होती है। इसकी लेंथ कितनी होती है, fifty two point five M M, और इसकी विड्थ कितनी होती है, twenty nine point nine M M. जैसा कि वी कट की बात की गई है इन्होंने, a cut is provided at one end of the card to ensure a fixed orientation of a card in the T L D cassette. Card को टी एल डी कैसेट में अच्छे से फिक्स करने के लिए एक वी कट दिया जाता है, ठीक है। तो ये सबसे पहला जो आपका फर्स्ट कंपोनेंट था टी एल डी कार्ड की बात यहाँ पे की गई है। अब अपन बात करेंगे टीएलडी कार्ड के आउटर कंपोनेंट्स के। That means कि जो आपका टीएलडी कार्ड होता है वो ओपन कभी भी नहीं होता है, ये दूसरे कंपोनेंट से कवर्ड होता है। That means card और कैसेट के बीच में, कैसेट के अंदर आपका कार्ड रखा हुआ है, इनके बीच में भी एक और कंपोनेंट आता है, उनकी अपन बात करते हैं अभी। The card is enclosed by a paper wrapper in which users personal data and period of use is written. That means कि जो आपका ये टीएलडी का जो कार्ड होता है, जो ये एल्यूमिनियम की जो डिस्क होती है आपकी निकल कोटेड, इस डिस्क को आप एक रैपर के अंदर, that means एक पैकेज के अंदर रखते हो, ठीक है। और वो पैकेज क्यों रखा जाता है उसके बारे में भी अपन डिस्कस करेंगे, बट उस पैकेज पे क्या-क्या चीज़ें लिखी होती है उनके बारे में अपन बात करते हैं। In which users personal data, जिसके ऊपर जो यूज़र उसको काम में ले रहा है उसके पर्सनल डाटा लिखे होते हैं। That means उसका जो टीएलडी नंबर होता है वो लिखा होता है, कौन सा मंथ चल रहा है, that means जो आपका टाइम पीरियड है जिसमें वो यूज़ कर रहा है उसको, उसके बारे में लिखा होता है, रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह लिखे होते हैं, नाम वगैरह लिखे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो यूज़र जो काम में ले रहा है उसका जो पर्सनल डाटा है वो उस पर लिखा हुआ होता है। अब अपन बात करते हैं इस रैपर की या फिर इस रैपर के डायमेंशन की। The thickness of wrapper is twelve M G per centimetre square. इसकी जो थिकनेस होती है, इसकी मोटाई कितनी होती है, बारह milligram per centimetre square, which is equivalent to the ten M M depth below the skin surface. That means ये कि, किसके बराबर है, आपकी जो स्किन होती है उसमें टेन एम एम डेप्थ में जितनी radiation लगेगी उसके बराबर ये इक्विवेलेंट होती है। The T L D card is placed in thin plastic pouch which protect the card from the Environmental contaminants like water, dust etcetera. जो आपका टीएलडी कार्ड है, जो ये आपका जो पेपर और रैपर की बात हो रही है, ये एक प्लास्टिक की पाउच होती है जिसमें आप इसको प्लेस करते हो, रखते हो, ठीक है, जो कार्ड को बचाती हैं इन्वायरमेंटल कॉन्टामिनेंट्स, that means पर्यावरण के जो दूषित पदार्थ हैं उनसे इनको बचाती है, जैसे water, dust, that means protect करके रखती है, ठीक है, ताकि वो ख़राब ना हो। तो ये बात हुई यहाँ पे कार्ड के आउटर पार्ट की। दैट मीन्स कार्ड और कैसेट के बीच में भी कुछ और कंपोनेंट्स आते हैं, जो आप प्लास्टिक के पाउच, रैपर जिनके ऊपर यूज़र का पर्सनल डाटा लिखा हुआ होता है, पर्सनल डाटा में उसका नाम आ सकता है, उसका जो टीएलडी के अंदर जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो आ सकता है, कौन से मंथ के अंदर कौन सा टाइम पीरियड, दैट मीन्स कौन सा वीक जो लिखा हुआ है वो उस पर लिखा हुआ हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें उस पर लिखी हुई हो सकती हैं, ठीक है। ये उसका पर्सनल डाटा होता है यूज़र का, जो टीएलडी का जो आपका कार्ड होता है उसके ऊपर एक रैपर लगा होता है, उसके ऊपर लिखा हुआ होता है। अब अपन बात करेंगे अपने सेकंड कंपोनेंट की, टीएलडी कैसेट के बारे में, कि टीएलडी कैसेट क्या होती है, किसकी बनी होती है। TLD cassette is made up of high impact plastic. जो आपकी टीएलडी कैसेट होती है वो एक अच्छी क्वालिटी के प्लास्टिक से बनी होती है। There are three filters in the cassette. अब आपकी जो कैसेट होती है ये मेन इंपॉर्टेंट होती है इंडिविजुअल रेडिएशन को डोज मेज़र कराने के लिए। दैट मीन्स इसमें तीन प्रकार के फिल्टर्स लगे होते हैं, ठीक है। आपके जो कार्ड था उसमें तीन डिस्क थी, ठीक है। अब वो तीनों डिस्क क्या करेंगी, रेडिएशन आने पर इलेक्ट्रॉन्स ट्रैप होंगे उसके अंदर, ये अपन वर्किंग के अंदर पढ़ेंगे इसके। बट जब अपन ने बात की कि जो आपका टीएलडी होता है वो इंडिपेंडेंट होता है, दैट मीन्स ये एक्स, गामा और बीटा इन सब की अलग अलग आपको डोज देता है। तो वो क्यों देता है, वो बेस करता है इन थ्री फिल्टर्स पे, ठीक है। पहला फिल्टर होता है आपका कॉपर प्लस एल्यूमिनियम का, C U plus aluminium filter, जिसको आप मेटेलिक फिल्टर भी बोलते हो, और वो कौन सी रेडिएशन के लिए होता है, एक्स एंड गामा रेज के लिए होता है, ठीक है। दूसरा फिल्टर पाया जाता है पर्सपेक्स का, जिसको आप परफेक्स या फिर प्लास्टिक फिल्टर भी बोलते हो, जो बीटा रेडिएशन के लिए होता है। और जो आपका थर्ड फिल्टर होता है दैट मीन्स वो ओपन होता है, उसमें कोई स्पेशल टाइप का मटेरियल नहीं लगा होता है, और वो क्या करता है, ओल्ड रेडिएशन, बाकी जो भी रेडिएशन बच गई उन सबको वो पास होने देता है, ठीक है। फिल्टर्स का काम क्या है यहाँ पे, जैसे अपन बात कर रहे हैं फर्स्ट फिल्टर मेटेलिक फिल्टर की, ये बोल रहा है कि एक्स और गामा रेडिएशन, दैट मीन्स कि ये फिल्टर केवल अपने में से एक्स और गामा रेज को ही जाने देगा। दैट मीन्स जो आपकी फर्स्ट डिस्क होगी उस पर जो भी आपको वैल्यू मिलेगी वो एक्स और गामा की ही मिलेगी। दूसरा फिल्टर अपन बात कर रहे हैं प्लास्टिक फिल्टर की, दैट मीन्स यहाँ पे जो आपकी दूसरी डिस्क होगी वहाँ पे केवल आपको बीटा रेडिएशन की वैल्यू मिलेगी, ठीक है। और जो आपका थर्ड हुआ, थर्ड पे आपको ऑल रेडिएशन मिलेगी, बट आपकी फर्स्ट और सेकंड पे आपको एक्स गामा बीटा की मिल रही है, तो आप उनकी वैल्यू से बाकी की जो रेडिएशन उनकी वैल्यू भी निकाल सकते हो, ठीक है।
The metallic filter that is first disc consist of combination of one M M aluminium and zero point nine M M copper. अपन बात कर रहे हैं यहाँ पे फर्स्ट फिल्टर की। फर्स्ट फिल्टर के अंदर अपन ने बात की है मेटेलिक फिल्टर की। मेटेलिक फिल्टर में यहाँ पे दो चीज़ों की बात की, एक कॉपर होता है और एक एल्यूमिनियम होता है। तो यहाँ पे अपन बात कर रहे हैं कि एल्यूमिनियम कौन सी साइड होगा, दैट मीन्स उसका ओरिएंटेशन कैसा होगा, कॉपर का ओरिएंटेशन कैसा होगा, कॉपर की कितना एम एम थिक होगा और एल्यूमिनियम कितना एम एम थिक होगा, दैट मीन्स उसकी मोटाई कितनी होगी। तो यहाँ पे इन्होंने बताई है कि एल्यूमिनियम तो यहाँ पे काम में लिया जाता है वन एम एम थिक और कॉपर यहाँ पे काम में लिया जाता है zero point nine M M thick. That means कि जो आपका फर्स्ट फिल्टर है मेटेलिक फिल्टर, इसके अंदर आपको दो मेटल काम में ली जाती है, एक कॉपर एक एल्यूमिनियम। कॉपर होता है zero point nine M M thick और एल्यूमिनियम होता है वन एम एम थिक। जैसा कि ये सब आप अभी डायग्राम के थ्रू भी समझ सकते हो। टी एल डी कैसेट का भी अपन ने डायग्राम दिया है यहाँ पे, ये देख सकते हो टी एल डी कैसेट कैसी होती है। ये जो आप देख रहे हो इस साइड में वाइट कलर में, ये आपका ओरिजिनल टी एल डी कैसेट का यहाँ पे इन्होंने डायग्राम दिया है कि टी एल डी कैसेट दिखने में ऐसी होती है। ये जो ऊपर ही ऊपर रेड कलर का जो दिख रहा है ये आपका होता है कॉपर प्लस एल्यूमिनियम का फिल्टर, ठीक है। दूसरा होता है आपका पर्सपेक्स का फिल्टर, ठीक है, और तीसरा होता है ओपन विंडो, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो इसके अंदर आपका जो पर्सपेक्स वाला है इसमें आपको कुछ यूजर्स के डाटास दिख रहे हैं। ये जो डाटा है ये किस पे है, अंदर जो कैसेट डली हुई है इसके, ठीक है, उस कैसेट के रैपर पे लिखे हुए हैं, ठीक है। अब अपन बात करते हैं कॉपर और एल्यूमिनियम के फिल्टर की। The copper filter is nearer to the T L D disc and aluminium should face the radiation. यहाँ पे होता क्या है कि जो आपका कॉपर और एल्यूमिनियम का कॉम्बिनेशन होता है उसमें क्या होता है कि जो कॉपर का जो फिल्टर होता है वो आपका टी एल डी डिस्क की तरफ होता है। अगर वो टी एल डी डिस्क की तरफ होगा तो आपका जो एल्यूमिनियम फिल्टर है वो क्या करेगा, रेडिएशन को फेस करेगा, क्योंकि टी एल डी डिस्क अंदर की साइड में होती है, ठीक है। The plastic filter have a thickness of, अब प्लास्टिक फिल्टर जो आपका सेकंड फिल्टर है पर्सपेक्स का जो फिल्टर होता है उसकी बात करें तो उसकी थिकनेस कितनी होती है, वन पॉइंट फाइव एम एम, ठीक है। अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट की, जिसका नाम है क्लिप। दैट मीन्स आपका जो टी एल डी है thermoluminescence dosimeter personal monitoring devices है, दैट मीन्स जो आपका पर्सनल इंडिविजुअल कोई भी पर्सन है वो उसको क्या करेगा, लगा के रखेगा, इसको वो हैंग करेगा, तो वो किसकी सहायता से रखता है, वो यहाँ पे क्लिप होती है। Clip is present to fix the badge to the user's cloth और रिस्ट। जो आपका यूज़र जो काम ले रहा है उसके क्लॉथ या फिर उसके रिस्ट पे फिक्स करने के लिए इसके ऊपर एक क्लिप लगी होती है। The filters make the T L D badge disc energy independent. जैसे मैंने आपको बता दिया था पीछे कि जो आपके फिल्टर्स हैं यही मेन इंपॉर्टेंट है यहाँ पे टी एल डी को एनर्जी इंडिपेंडेंट बनाने के लिए। दैट मीन्स ये अलग-अलग रेडिएशन की एनर्जी की आपको अलग-अलग डोज प्रोवाइड कराता है। इसके लिए आपका जो मेन इंपॉर्टेंट यहाँ पे फंक्शन है वो यहाँ पे आपका होता है फिल्टर्स का, ठीक है।
तो यहाँ तक तो बातें हुई इसकी कंस्ट्रक्शन की, इसके कंपोनेंट की। अब अपन बात करेंगे इसकी वर्किंग की। वैसे तो इसकी वर्किंग के बारे में आपको पता चल गया होगा, अपन ने प्रिंसिपल में पढ़ लिया कि कैसे वर्किंग करता है। रेडिएशन आती है, इलेक्ट्रॉन्स ट्रैप होते हैं, दैट मीन्स एनर्जी स्टोर होती है यहाँ पे। फिर इसको आप हीट कराते हो, एनर्जी निकलती है, विजिबल लाइट एमिट होती है और फिर विजिबल लाइट को आप सिग्नल्स में कन्वर्ट कर लेते हो। यही प्रोसेस वर्किंग के अंदर की जाती है। When TLD is expose to the radiation, जैसे ही आप टीएलडी को रेडिएशन से एक्सपोज करते हो, electron absorb the energy, electrons क्या करते हैं, एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं and jump into conduction band from the valence band. और वो क्या करते हैं कि वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जंप कर जाते हैं, ठीक है। These electrons are trapped in the conduction band and therefore are stored. ये जितने भी इलेक्ट्रॉन्स जिन्होंने एनर्जी ली और जो वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में गए, ये क्या करते हैं, वहाँ पे कंडक्शन बैंड में ही ट्रैप हो जाते हैं, दैट्स मीन्स वहीं फंस जाते हैं, ठीक है। एंड देयरफॉर आर स्टोर्ड, और वो उस एनर्जी को स्टोर करके रखते हैं एक लंबे समय तक। ये इस मटेरियल के जो अपन मटेरियल इनमें काम में लेते हैं उनकी यह प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। जब उसको रेडिएशन लगी, जो आपका मटेरियल यहाँ पे काम में लिया, तो उसमें क्या हो गए, इलेक्ट्रॉन्स ट्रैप हो जाते हैं कंडक्शन बैंड में, दैट मीन्स वो एनर्जी को स्टोर कर लेता है, ठीक है। अब स्टोर करने के बाद में क्या होगा, हम उसको रीड करेंगे, रीड करेंगे, वैल्यूज़ पता करेंगे कि रेडिएशन कितनी लगी। तो उसके लिए अपने को क्या करना पड़ता है, when the TLD card is heated, हम इसको हीट कराते हैं, हीटर के ऊपर रखते हैं। In TLD reader, TLD reader के अंदर इसको आप जैसे आप हीटिंग कराओगे, trapped electron absorb heat energy, जो ट्रैप्ड जो इलेक्ट्रॉन फंसे हुए थे कंडक्शन बैंड के अंदर, वो क्या करेंगे, हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे and release from trap zone, और वो जो उनका ट्रैप जोन था जहाँ पे वो फंसे हुए थे वहाँ से वो रिलीज होंगे, ठीक है। And return to the ground state, और वो अपने ग्राउंड स्टेट में वापस आ जाएँगे। While returning light is emitted, जब वो वापस आएँगे ग्राउंड स्टेट में उस वक्त वो लाइट को एमिट करेंगे, which is captured by the PMT. और ये लाइट किसके द्वारा कैप्चर की जाती है, पीएमटी, फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब, जो आपने सिंटिलेशन डिटेक्टर में भी पढ़ी थी, ठीक है। अब ये पीएमटी क्या करता है, and convert into electrical and digital signals, और इन सबको इलेक्ट्रिकल और डिजिटल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है। नॉर्मल वर्किंग इसकी हार्ड नहीं है, इजी वर्किंग है, कुछ नहीं होता है। रेडिएशन से एक्सपोज करा जाता है मटेरियल को, मटेरियल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एनर्जी लेते हैं, एनर्जी को स्टोर करके वो कंडक्शन बैंड में ट्रैप हो जाते हैं एक लंबे समय के लिए। फिर जैसे आप उसको रीड कराते हो तो रीड कराने के लिए आपको उसको हीट प्रोवाइड करानी पड़ती है। जैसे ही आप उस मटेरियल को हीट प्रोवाइड कराते हो वो एनर्जी लेता है और जितने भी इलेक्ट्रॉन्स ट्रैप जोन में थे वो सारे के सारे ग्राउंड स्टेट में आएँगे। जब वो ग्राउंड स्टेट में आएँगे तो विजिबल लाइट को एमिट करेंगे। ये विजिबल लाइट आपकी फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब पीएमटी।
कैप्चर करता है उसको, और फिर इन सिग्नल्स को इलेक्ट्रिकल सिग्नल और डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करके हम डोज को मेज़र कर लेते हैं, ठीक है। That means radiation को मेज़र कर लेते हैं। जैसे कि आप डायग्राम से देख सकते हो वर्किंग ऑफ द टीएलडी को, कि टीएलडी कैसे वर्क करता है। ये आपकी टीएलडी की डिस्क होती है, इसमें ग्राउंड स्टेट आपको ग्रीन कलर में दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो आपके इलेक्ट्रॉन ट्रैप थे, जब आप जैसे इसको हीट प्रोवाइड कराते हो तो ये इलेक्ट्रॉन ट्रैप वहाँ होके जो ट्रैप था ये कहाँ पे आता है आपका ग्राउंड स्टेट में वापस आता है, बट विजिबल लाइट को एमिट करके आता है, और इस विजिबल लाइट को पीएमटी के द्वारा डिटेक्ट कैप्चर किया जाता है, देन इसको डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है। When this TLD card is heated in TLD reader, जैसे आप टीएलडी रीडर में इस टीएलडी कार्ड को हीट करते हो, ट्रैप्ड इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब एनर्जी, जितने भी ट्रैप्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं and are released from the trap zone, trap zone से रिलीज होते हैं and return to their ground state, अपनी ग्राउंड स्टेट में आ जाते हैं। While returning to the ground state, जब वो अपनी ग्राउंड स्टेट में आते हैं, light is emitted, light emit करते हैं, which is captured by the PMT tube, जो पीएमटी ट्यूब के द्वारा कैप्चर की जाती है and converted into digital signal, और डिजिटल सिग्नल्स के अंदर कन्वर्ट की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात हुई आपकी रीडिंग की, दैट मीन्स वर्किंग की, कि आपका थर्मोलुमिनेसेंस डोजीमीटर किस तरीके से वर्क करता है। कंस्ट्रक्शन हमने पढ़ लिया, इसका कंपोनेंट्स हमने इसके पढ़ लिए, प्रिंसिपल हमने इसका डिस्कस कर लिया, इसका वर्किंग हमने डिस्कस कर लिया। अब अपन बात करते हैं कि आपका टीएलडी कितने टाइप्स का होता है, दैट मीन्स थर्मोलुमिनेसेंस डोजीमीटर कितने टाइप्स के पाए जाते हैं। Types of TLD, types of thermoluminescence dosimeter तीन प्रकार के होते हैं mainly, chest badge, wrist badge और फिंगर बैच। जो आपका चेस्ट बैच होता है वो होल बॉडी डोज को मेजर करता है, दैट मीन जो आप चेस्ट पे लगाते हो वो पूरी बॉडी की डोज को मेजर करेगा। रिस्ट पे लगाओगे तो वो एक्सट्रीमिटी की, दैट मीन आपके लेग और हैंड्स की। और जो आपका फिंगर बैच होता है वो फिंगर्स की। मेनली जो सबसे ज़्यादा काम में लिया जाता है वो आपका होता है चेस्ट बैच। चेस्ट बैच सबसे ज़्यादा काम में लिया जाता है, ठीक है। टाइप्स हो गए। अब अपन बात करते हैं इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज की, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और क्या-क्या इसके नुकसान हैं। सबसे पहले अपन बात करते हैं यहाँ पे एडवांटेजेस की। रिलेटिवली गुड एनर्जी इंडिपेंडेंट, ये जो बाकी जितने भी आपके पर्सनल मॉनिटरिंग डिवाइसेज होती हैं, फिल्म बैच वगैरह, इन सब के कंपैरिजन में एनर्जी इंडिपेंडेंट अच्छा होता है। दैट मीन्स अलग-अलग एनर्जी जो आपकी अलग-अलग एनर्जी की रेडिएशंस होती हैं उन सबको अच्छे से ये आपको बता देता है, ठीक है। Atomic number is approx tissue equivalent, इसका जो मटेरियल अपन काम में लेते हैं उसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो लगभग टिश्यू के इक्विवेलेंट होता है। दैट मीन्स तो जो आपको डोज की जो मेजरमेंट मिलेगा, दैट मीन्स जो रेडिएशन का आपको मेजरमेंट मिलेगा वो आपके टिश्यू के इक्विवेलेंट मिलेगा। दैट मीन्स टिश्यू को कितनी डोज लग रही है उसी के इक्विवेलेंट ही आपको डोज देगा। दैट मीन्स ये पर्सनल मॉनिटरिंग डिवाइसेस के लिए एक अच्छी डिवाइस है। Unaffected by visible light, moisture and mechanical vibration. Visible light से इसको कोई इफेक्ट नहीं होता, ठीक है। मॉइस्चर नमी से इसको कोई इफेक्ट नहीं है और मैकेनिकल वाइब्रेशन से भी इसको कोई इफेक्टेड नहीं होता, ठीक है।
इसका एक मेन एडवांटेज और भी है, वो अभी अपन पढ़ते हैं कि इसका मेन एडवांटेज क्या है। The T L D can cover a wide range of dose. ये दूसरा डोज जो कवर करता है that means ten milli roentgen to ten thousand roentgen तक ये डोज कवर कर सकता है। ये भी एक इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है। It is reusable. आपके जितने भी पर्सनल मॉनिटरिंग डिवाइसेज है, फॉर एग्जांपल जो आपका फिल्म बैच है वो रीयूजेबल नहीं होता है, बट टी एल डी रीयूजेबल है, इसको आप दोबारा से यूज़ कर सकते हो। One T L D can be used hundred times. एक बैच को आप सौ बार तक यूज़ कर सकते हो। अब आपका जो एक बैच का एक बार का जो टाइम पीरियड होता है वो कितना होता है, थ्री मंथ्स का। So one card can be used for three hundred months. अगर आप एक कार्ड को एक बार तीन महीने के लिए काम में लेते हो, बट पूरे कार्ड को आप सौ बार यूज़ कर सकते हो। दैट मीन्स कि आप एक कार्ड को तीन सौ महीनों तक काम में ले सकते हो, that means twenty five years तक, ठीक है। It can be worn for intervals of up to three months at a time. एक बार में अपन केवल इसको तीन महीने तक ही काम में लेते हैं। ये भी इसका एडवांटेज है। जो आपका फिल्म बैच होता है उसको आप एक महीने तक काम में ले सकते हो, दैट मीन्स इसका टाइम पीरियड थोड़ा ज़्यादा है। डिसएडवांटेज क्या है, T L D batch is expensive. ये थोड़ा एक्सपेंसिव होता है but due to reuse it is cost effective. But reuse करने से इसकी कॉस्ट भी इफेक्टिव हो जाती है, तो ये मेन ज़्यादा इसका डिसएडवांटेज नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर आपका एक्सपेंसिव है बट आप एक टी एल डी बैच को पच्चीस साल तक काम में ले सकते हो, तो दैट मीन्स वो कॉस्ट आपकी इफेक्टिव हो गई, ठीक है। Does not give instantaneous dose, ये एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है इसका कि ये तुरंत आपको डोज नहीं बताता है। तीन महीने तक आपको डोज लगती रहेगी, वो मेज़र करता रहेगा, देन वो वहाँ पे रीडिंग के लिए जाएगा, ठीक है, वो उसके रीड होगा, वर्किंग हुआ, उसके बाद में आपको डोज का पता चलेगा। तब तक क्या हो कि अगर रेडिएशन फॉर एग्जांपल कोई पर्सनल इंडिविजुअल है, उसको अगर रेडिएशन ज़्यादा लग गई हो तो उससे उसके जो रेडिएशन हजार्ड्स हैं वो भी आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा इसका डिसएडवांटेज ये है कि यह इंस्टेंटेनियस डोज नहीं देता है, तुरंत आपको डोज नहीं बता पाता है, ठीक है। तो ये आपका टी एल डी था, कंप्लीट होता है यहाँ पे टी एल डी थर्मोलुमिनेसेंस डोजीमीटर। इसकी कुछ इमेजेस मैंने यहाँ पे डाली हैं, आप देख सकते हो। Thank you.